इस जगत में बहुत सारे रहस से छुपे हुए हैं यहां मानव की महाकथा इस विश्व से जुड़ी है दीप की रोश्णी से भूत डरते हैं यह दीप और यह चक्र केरल राज के भूतों को खत्म कर देता है केरल में दुनिया के अधिपति आत्माओं प्रेत आत्माओं दुष्ट आत्माओं की शक्तियों को जानकर महान लोग पूजा करके उन्हें खत्म करते हैं ऐसा इतिहास है इन बुरी शक्तियों का हमारी दुनिया में आना मामूली बात है वो हमारी दुनिया में रहकर हमारे जीवन के अंदर घुसना चाहती हैं वो आत्माओं पवित्र शरीर को ढूमती रहती हैं इन दुष्ट शक्तियों का आना आज का नहीं, कई सदियों पुराना है। ऐसा माना जाता है कि ये दुष्ट शक्तियां मानव जीवन में प्रवेश करने के लिए किसी से भी टकरा जाती हैं। यहां तक कि वो भगवान से भी नहीं डरती हैं। इसका ये साक्षात उधारण है। मंजुल रेडी हो ना। यहां। शोहता तुम एक बार और सोच लो हमारा इस बंगले में जाना ज़रूरी है क्या। यह ऐसी फालतु बाते सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्यारा साइकोलेची स्टूडेंट हो भी तुम इन सब आतों से डड़ती हो। चलो चुपचाप चलो अंदर। यार शोहता यह कहां लेकर आ गई है तुम यहां कोई भूत उत मिल गया तो हमनों क्या करेंगे। हे बात मत करो चुपचाप चलो बस हे यहां सिगनल मिल रहा है चलो रूपा हमें यह प्रोजेक्ट करना ही है। इसलिए हमें बीना धरे चलना ही पड़ेगा। मुझे बहुत डर लग रहा है। आराम से चलो ना। यहां कोई है क्या। मंजुल यहां तो कुछ भी नहीं है यार। यहां कुछ तो जरूर है। मंजुल तुम कैमरा उन करो। श्वेता इस जगह पर तो जरूर मिलेगा। यहीं कहीं है तुम्हारा भूत। तुम तो चुपी रहो। पहले ही सब लोग डरे हुए। तुम और क्यों डरा रहे हो। हेई। ध्यान से चलो। मंजुल लहां से जिनल मिल रहा है। श्वेता यहां पर तो खून ही खून है। श्वेता यहां पर तो खून ही खून है। मंजुल संभल कर। क्या हुआ। देखो वहां कोई है। श्वेता, मुझे लगता है किसी ने तुम्हें रॉंग इंफॉर्मिशन दिये। तुम ना हर किसी की बात पर भर उसामत किया करो। तुम चुपचप चलो बस। यहां को यहां का? यहां, जी तुम डाउत यहां को शेता है। यहां को शेता है। लपन शाह पूर्फ दोना मेंगार, घडरे केरसे में छाहते पर लूश साथ, भी तो फजो है साथ, एज ननाा है? यह श्वेता, वो दोनों कहां चले गए यार, यहीं कहीं होंगे यार, तुम लुक चलो, यहां पर कोई भूत नहीं मिलने वाला है, इसलिए मैं तुम लोगों को डरानी की कोशिश कर रहा था, जरा सी भी सीरियसनेस नहीं है, हमीशा मजाग करते रहते हो, तुम लोगों को लेकर ही नहीं आना चाहिए था, रूपा, रूपा, तुम्हारे साथ ही तो थी, कहां चली रूपा, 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 कहां रूपा, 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 रूपा ही दो है, यह आवास तो रूपा की है, रूपा, क्या हो गया रूपा, सुनो हर, किसे ने मुझे टाच्च किया, हमसा लगा, हमसा लगा, हमसा लगा, Dear students, अभी आप लोगों ने वहां लिये वे सारे वीडियो देखे हैं. Any questions? Actually, भूत क्या है? वो सच में होते हैं क्या? और होते हैं तो कहां होते हैं? दरअसल भूत क्या है? इस सवाल का जवाब, कौन सवाल कर रहा है? इस पर depend करता है. अगर आप नास्तिक हैं और ये सवाल करते हैं, तो ये भूत प्रेत एक मन का भ्रह्म है, अंद विश्वास है, वो नहीं है, यही कहेंगे. पर अगर आप आस्तिक हैं और ये सवाल करते हैं, तो भूत प्रेत जरूर है, यही कहेंगे. समझ गये ना? अगर आप लोग positive energy से भूतों के बारे में सोचेंगे, तो ठीक, और अगर भूत के बारे में negative energy रखेंगे, तो आप लोग confused रहेंगे लेकिन एक paranormal investigator होकर सोचें, तो सच में ये एक paranormal activity हो सकती है और आप ये भी कह सकते हैं कि मैंने देखा नहीं तो नहीं मानता कुछ हमें सामने या अंधेरे में दिख सकते हैं और कुछ कारिय से भूत होते हैं दरसल हमें ढूनना पड़ता है, ये साबित करना पड़ता है, ये सोचना पड़ता है क्योंकि आत्मा का कोई particular एक जैसा कोई भी रूप नहीं होता है चेक दिस कैमरा से कैप्चर किये हुए कुछ आत्माओं के विजूल्स आपने देखे हैं अगर आप इंटरनेट पे चेक करेंगे तो और भी बहुत सारे इंट्रेस्टिंग विजूल्स आप लोग देख सकेंगे ओ, आज के लिए बस इतना ही अगली क्लास में आत्माओं के बारे में और बात करेंगे, बाई श्रेता, यह सर, तुम्हारी टीम ने बहुत अच्छा काम प्या, थैंक्यू सो मच, सर, थैंक्यू, यह, बाई हे श्रेता, कंग्रेट्स यार, हमारा प्रोजेक्ट सबको पसंद आया तुझे भी इस पार देखना, हमें इस प्रोजेक्ट के लिए फूल मार्क्स मिलेंगे तुम्हे बहुत अच्छा डिजाइन किया प्रोजेक्ट यह, मैंने अकेले कुछ भी नहीं किया, यह तो हमारी पूरी टीम की महनत का नतीजा है यह क्या है यार, कैसे भी बन करना चाहूं बन नहीं हो रहा है अरी, यहां तो सब चलें गए है यह कौन है, सब लोग चलें गए, अकेले क्यों बैठाई यह, पोर्ड इस तरफ है, लेकिन वह उस्तरब मूँ करके बैठा है यह है कौन, अलो, एक्स्क्यूज मी, अलो, कौन हो भाई, सुनो, मैं तुम से बात कर रहा हूँ, भाई हो कौन तुम देख के नहीं पता चल रहा क्या देख रहा है, शकल से तो लड़के ही लग रहे हो, समझ में आता है इतना मुझे पता चल गया लड़का ही हूँ, तुम्हें कोई शक है क्या आगे क्यों आ रहे हो, तुम्हारी शकल, तुम्हारी चाल देख के लगता है कि जैसे रेप करने आ रहे हो मैंने अपना आज का राशी फल पड़ा था, कोई ना कोई मुसीबत में फसुगा ऐसा लिखा था, अभी तक तो कोई मुसीबत नहीं आई, पर इसकी नजरों से लग जल्दी मुसीबत आने वाली है, रुको, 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 मैं भी लड़काई हूँ यार, प्रूफ है मे रुको यहाज था किन तूब आपर रुफिफ लिकिन तूब… हे गे तूब कोई सवाल नहीं, तूब सवाल मैं पुछुगा, कौन हो तूम और यहाँ क्या थाकर हो हमारी कॉलिज के हो क्या हूम यहाँ बैठ चूपर बात कर सकते हैं क्या… यह…. ए यह… पैसी बात कर रहाँ हम लोग यहां बैठ कर क्यों बात करेंगे मैं बहुल रहा हूं तुम जाओ यहां से जाओ जाओ फट गड़ाओ चूर अरे-अरे मेंटल केस यहां कहां से आगया यह कुछ दे रहा है अरे यार आज तो मैं बाल-बाल बच गया भविश्वानी की बात गलात हो गई है अब क्या हो गया मेरा बैग नीचे गिर गया रुको लेकर आती हूं है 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 थो मुझे पाहर नेकाल। मै रहार आना चाहते हूं मेना नाम पाहवदी है मै तुनहारी तोस्त हूं मुझे पाहर नेकालो श्वेता क्या कर रही हो जल्दी चलो हम एक मिनिट क्या यार कैम्रे का बैग तो नहीं गिरा दिया अरे नहीं नहीं चलो जंदी चलो आज दीदी श्वेटा में किचेन में हूँ श्वेटा अपनी जीजा जी के साथ हाई होगा नहीं दीदी मेरे एक फ्रेंड है उसीने ड्रॉप किया दीदी सर बहुत दुख रहा है कॉफी मिल है था चल खाले कितना टाइम लगाओगी मिस इंडिया कॉम्पिटिशन के लिए तैयार हो रही हो क्या जल्दी आओ आ रही हो यार तुम क्यों सद्य यल्पतियों की तरह गुस्सा हो रहे हो ए प्रवीन हां क्या कर रहे हो यार इतनी देर लगाओगे तो कैसे चलेगा यार श्वेता ओके है ना ही रोइन की तरह लग रही हो बस करो प्रवीन मंजुल रेडी ना रेडी तरहसल ये भूत ये आत्मा और ये प्रेत आत्मा है क्या समझ गया समझ गया एक एक्जांपल तो तुम ही हो ये सब रहते कहां यहीं तो है हमारे सामने उस पर आप कैसे बहरोजा कर सकते हैं अब तक हमने साधारें से बूत के बारे में सुना और देखा वो सच है क्या मा की कसम सच है बहन जी तुम क्यों हिल रहे हो यार यह कोई कोमेडी शो चल रहा है क्या तुम बोल यहीं साबित करने के लिए पारसाइकोलोजी स्ट्यूडट्स बूत बंगला जा रहे हैं जाओ जाओ लेकिन जो अंदर जाएगा उसका वापस आना पक्का नहीं है इसके अलावा और भी है क्या श्वेता अरे बस करो महाराणी सुनो प्रवीन ध्यान से चारुतरब देखो तुम्हारे दादा जी यहीं गूमते मिलेंगे ए चुप रहो मंजूल फाल्तुमें मड़ आओ यह क्या है यह क्या है यह श्वेता हां यह आ रही हूं यह यह तो बहुत ही भैयंकर है यार वाव यार प्रवीन तुम्हारे दादा जी का क्या बंगला है यार कमाल है बॉस यह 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 क्या है? कुछ तो विचेत्र सा है कुछ देंक यह को तो म कुछ खो विचेत्र फ्रियुँ अछिए कुछ प्रीण कुछ विचेत्र दूग हुआ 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 यह पींटी बहुत अच्छी है यह राजा कौन हो सकता है इस राज महल में पता नहीं क्या क्या होता होगा यहां पता नहीं कितने राज छुपे हैं आपको आने में देर केसे बहुत काम था इसलिए लेट हो गया श्वेता आगई है क्या आगई है ऑल्रेडी रूम में सो रही है में आपको यह बंगला पसंद आया ना बहुत अच्छा लग रहा है पर इतने बड़े बंगले में टाइम पास करना बहुत मुश्किल हो जाता है सुनो हमें इस राज महल जैसे बंगले की क्या जरूरत है देखो राज महल में रहने का स्वभाग यह मिला है अब हमारी जिं शोटा ने खाना खा लिया उसने आते ही नाश्ता कर लिया अब नहीं खाएगी तुमने खाया मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी तो तुम भी बैढ़ जाओ साथी खाना खाते हैं कि अ कि Хм... ... ... ... ... ... ... ... ... मैं तुम्हानी सिवार हुआ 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 है हुआ है क्या है श्वेता कोई घर पर आया है क्या इस वक्त घर पर कौन आएगा तो फिर मुझे ऐसा क्यों लगा श्वेता रात बहुत हो चुकी है जा की सोजो ठीक है दी दी क्या है बोलना जीजा जी आ गए क्या तुम्हारे जीजा जी खा के सो गये है तुम भी ज्यादा सोचो माँ जा की सोजाओ गुड़नाइट दी गुड़नाइट कर्व हुड़नाइट कर दो कर दो मिं हो कर दूप कर द कर दो कर द रहति कि व दूब atteन होला झट कaning कि अटन आते हैं ्ऄम्ग्초 कि दो कि आख से यह कु प्रुमर के दरूर के और थार दिर प्रूर कर अार मैं एडं़ इड्या एडं़ हुआ हुआ एड़ इसद इस बू़ इसके एंदर है क्या? श्वेता, हाँ, आ रहे हैं दिदी कितनी देर लगेगी तुझे तैयार होने में तुम्हारे जीजाची आदे खंटे से तुम्हारे इंतजार कर रहे हैं सुरे जीजू देट्स ओके श्वेता, कैसी चल लिए तुम्हारे स्टेडी? बहुत अच्छी चल रहे है जीजू तुमने कोई प्रोजेक्ट किया था ना, कैसा रहा हो? कमाल का एक्स्पीरियंस रहा जीजू हमारे प्रोफेसर को तो हमारा प्रोजेक्ट बहुत पसंद आया हमें उस प्रोजेक्ट के लिए हाइस्ट पॉइंट्स मिलेंगे मेरे फ्रेंड बोल रहे थे यह क्या स्टड़ी है पता नहीं भूत प्रेत के बारे में रिसर्च कर रही है यह कैसी पढ़ाई है मेरी समझ से तो बाहर है खालो अरे उसे जो पसंद है उसे वही पढ़ने क्यों नहीं देती आप भी ना हमेशा इसी की तरफदारी करते रहते हो इसी लिए यह अपनी मनमानी करती है ची कॉलेज का प्यून बनके परेशान हो गया हूं सुबह सबसे पहले मुझे यह आना पड़ता है और शाम को सब के जाने तक रुको एक दिन की भी छूटी नहीं मिलती सब काम मुझे अकेले कोई करना पड़ता है तुम्हें मेरी जरूरत हो तु बोलो न यह कौन बोला बीच में यह कोन बोला बीच में यह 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 यार कैसे आदिया अरे भगवान बचालिया मुझे हाँ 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 भुक अए वो आह एंग F्क इ ए F्क इ Kashऐ स्वार्ण यह किसने आवाज दी मुझे कुई भी नहीं है यहां तो इस लड़की को ना जरा भी जिमेदारी का एसास नहीं है सारी कपड़े यहां फैले हुए है आने दो इसे कि अहिए यहां बत्रास भी जो कर देना है एए दर लओ बनीड पाद़्यात्य भी यहां इसे अपूप मुरेश का उपणते नहीं मैं खेलता हूँ wunder Chili तeleri आ तो हमें खेल नहीं नहीं दिते हो कुछ नहीं तो फिर तुम इतनी डल्की यहे बताओ जो प्रोफेसर ने क्लास में बताया था उसी के बारे में सोच रही थी बस क्यों हो आच जो अने बताया घया और चो मेरे मेरे गर में कोई है अजीब सी आवाजे आती हैं समझने यारा क्या हो रहा है सिर्फ यही बात है हमारे घर में हर रोज ऐसी आवाजे सुनाई देती है उस पर यकीन मत करो आज भूत दिखेगा क्या दर असल तुम अभी भी उस प्रोजेक्ट से बाहर नहीं निकल पाई हो इस मैंने रात- तुम किसी को कहानी सुना रही थी अरे वा तुमें कबसे कहानिया सुन्ने का शॉट चटर गया तुम सिर्फ लडकियों को कानी सुनाओ किया हमें भी सुना दो यार वंने गर में कुछ इजीब सा मेरी बाइक पता नहीं क्यों धोका दे रही है मैं देखता हूं इसे तुम उत्रो यार क्या यार तुम भी साथ नहीं दे रही हो मेरे पिताजी भी मुझे पैसे नहीं देते नहीं वाइक लिए कली तो सर्विस करवाया था पैट्रोल टैंक भी फूल करवाया फिर क्या हो गया इस यह च्वेता वहां क्या कर रही हो चलना नहीं यह क्या नहीं कुछ नहीं आ रही हूं कहीं भी जाके बैठ जाती हो क्या अब अखवास है चलो यार क्या था दो क्या प्र यहां कोई है क्या दीदी यह अभी तक सू रही है श्वहत् efecto जल्दी उठ्य Labsत को को की सोता है क्या के टाइम देखो कितना हो गया है चल जल्दी उठ्कर तेयार हो जा दीदी तुम कल रात को मेरे कम्रे में आई थी ठीडिया तुम्हारे रूम में क्यों क्या हुआ कुछ नहीं मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी ठीक है जल्दी तैयार होकर आजा सुनिए कॉफी पी लेजिए श्वेता रेडी हो गई क्या तैयार हो रही है पता नहीं कैसे लेट हो गई अभी आ जाएगी मुझे बाहर निकालो मैं दाहर आना चाहती हूँ मेरा नाम पार्वती है मैं तुम्हारी दोस्त हूँ मुझे बाहर निकालो श्वेता आ रही हूं दिदी बाय दिदी श्वेता नाश्ता तो करके जो कॉलेज में कर लूगी दिदी कैसी लड़की है ये पता नहीं कब समझदार होगी तैंक्यू जीजू लालालाला अरे इतनी जल्दी आ गया तुम कैसे लड़के हो तुम कि अंदर कैसे आगया तुम अंदर कैसे आगया मैं कैसे भी आसकता हूं है ये अंदर कैसे आया कल जाते वक्त मैंने सब दर्वाजे अच्छे से बन किय थे आप कि इसे अंदर आगया होगा है पर खिड़किया भी तो बंद हैं तुम अंदर कैसे आए मुझे खिड़की विड़की से कोई मतलब नहीं दर्वाजा बंद हो या खुला हो जब मुझे आना है मैं आही जाओंगा अरे यह कैसी अजीब बात कर रहा है तुम क्या भालतु की बात करते रहते हो अरे तुम बेकार में टेंशन मत दो तुम बार अंदर आखी मुझे क्यो परशान कर रहे हो मैं तुम से बहुत प्यार करता हूं तुम क्या भालतु बात कर रहो मुझसे ना मेरे पिता जी भी प्यार नहीं करते तुम क्या करोगे तु एए शल्माना कि तरह तो में क्या लगताइ मैं खूश हो जाऊँ गा है मेरे दोस्त dB ते पता है वो लोग कहते है एजी स्लीम ऑर ट्रीम होने की वज़े से मैं शारुख घान लगता हूँ शारुक खान कि तरह शारुक खान हो या सलमान खान, बाई कितनी भी अच्छी हो, रोड पे वो कैसी चलती है, ये जरूरी होता है एए, सुनो, सुनो, तुम फाल्दू की बाते करना बन करो, अच्छा, ये बता हो, तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है, क्या? मैं जिस जगे पे रहता हूँ, वहाँ कोई दोस्त नहीं आना चाहेगा अच्छा, सुनो, मैं तुमसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, तुम सिर्फ उसका जवाब दो, तुम अकेले क्लास आते हो, अकेले चले जाते हो, तुम्हारे साथ कोई भी नहीं होता, क्या बात है? मेरी किसी से पढ़ती नहीं है, तुम्हारे किसी से पढ़ती नहीं है, सच सच बताओ तुम कौन हो, अरे, ये कहां गया, ए कहां चले गए, यो भाई, अरे आजो, अरे कहां चले गए, मैं भूत हूँ, तुम्हारा अपहरन करने आया हूँ, भूत हो, अरे, अलो, कहां मुझे बचा लो मुझे बचा लो अए हऊ हाहा हऊ है तो तो क्या हुआ अने तो उसे रो जा जा के फरीशान करता है अरे किसने मेरे पास बेजा उसे, छोड़ूगा नहीं उसे, मेरा घर कहां चला गया, यही दोट पर तो था, मैं गन्फूज हो गया है यार, मुझे कहां जाना है, अरे कहां चला गया, मेरा, अलो, स्टॉप, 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 स्टॉप आई से, प्लीज मेरे घर तक डात रह से, प्लोट मुझेक और गाड़ा हो से, उसे, स्टॉप, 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 स्टॉप।र गतर स्टॉप, स्टॉप, प्लाअधू दौट कोङरे राचोंचे, 수िरू आघर, और के। अलिमुरूद मेरे नभी नहीं है, अलो, अलो, है बहुर पास यह, स्टॉख तरफ यह जहां जाना है वो जगह यही है मुझे इसी जगह पर आना था क्या तुम्हें किसे बता है तुम तो बहुत है यही कहां रहाँ दो खोड़ दो मुझे अन्या जाया चाहां ट़ो अरे नाई आई घोल जाल्ड़ू अरे शोड़ दो मुझे अरे ज गुद्दो पूंज है ना इनुद्धेस भूलड गश्टनर घ्ली सबस्द्द रहें घ्ली सबस्ता जाना है हुआ है? हुआ है इन आख कहां है? हुआ? आप अूल प्रस्ट लो बना से कुछ यह सब क्या है यह सब बॉक्स में किसने रखा अ है कि असप्तु है यह कि असप्ती है हुआ। अप्शकुन है ये ये सत्य है! सत्य है ये! खुँ वुु Nachtु朝 क्यु बु शु वु श्युदत स्यु द्य०त मैं अकेली हूँ, मुझे बाहर निकालो मैं तुम्हारे शरीर में रहना जाती हूँ, ये मेरी इच्छा है, आजा, आजा और डाओ धस्वारे शरीक तूम्हारे शरीक टूम्हार, तूम्हारे शरीक डिन्हारे थार्ण करता अबारी बाहरे विंदा थाना कि रहारे अजा बाहरे कि था झालो प्रेसे नोगा स्वाती क्या कर रही हो मुझे देर हो रही है एक मिनित में आ रही हूं श्वेता अबे तक रेड़ी क्यों नहीं हुई देखती हूं क्या बात है क्या चोटी बच्ची की तरह बॉक्स के पीछे पड़ गई हूं चलो नाशता कर लो देर हो रही है दीदी मुझे आज कॉलेज से लोटने में देर हो जाएगी मैं अपने फ्रेंट्स के साथ मूवी देखने जा रही हूं स्वाती आज कलेज के दोस्तों के साथ बाहर गुमना कॉमन बात है इसमें कुछ भी गलत नहीं है उसे लाइफ इंज्जाई करने दो इस घर में मेरी बात कोई नहीं सुनता ठीके जाओ लेकिन जल्दी आजाना थेंक यू जी जू यह क्या है इसे मच्छुना क्या है इसके अंदर क्या है क्या करियो तुम तुमने इसे धक्का क्यों दिया मैंने क्या क्या जीजू दी मुझे कुछ हो गया था दीदी हम वेरी सोरी दी मुझे कुछ में समझ नहीं आरा मुझे माफ कर दीजिया नहीं नहीं श्वेता तुमने जान बुझकर कुछ नहीं किया ऐसी बाते मत बोलो देखो मैं बिल्कुर ठीक हो देखो मुझे कुछ भी नहीं हुआ है दीदी तुमने मूवी जाने से मना किया था ना मैं नहीं जाओंगी तुम जो बोलोगी मैं वहीं करूंगी लेकिन तु इसी बाते मात कर पगली तू तो मेरी बेहन है एक तू ही तो मुझे अच्छी तरह समझती है श्विता तू मेरी जिन्दगी है पगली स्वातीप इसे हुआ क्या था यह श्रता हमारे कॉलेज में भूत प्रेत आत्मा यह सब नहीं है यह सारी बाते जूट है अपने प्रोजेक्ट में तुमने साबित किया था उसके बाद भी तुम्हारे फेस पे डर क्यों है इस्ट कांट बिलीव दिस नहीं रूपा मेरे अंदर क्या चल और तुझे समझ में नहीं आएगा है मुझे उस घर में पता नहीं कुछ अजीब सानुभव हो रहा है उस घर में मुझे दर लगता है मैं मैं बहुत उनकमफड़बल होती हूँ हुँ ठीक livres वहा क्या हुआ था सब बता मैं सुनने को तयार हूँ मुझे क्या हो रहा है मेरी भी समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा है किस वक्त मैं क्या बोल जाती हूँ मुझे पता ही नहीं चलता जब मैं अकेली होती हूँ तो यहाँ लगता है कोई अजनवी मेरे साथ है सबके साथ होते हुए भी अकेला पंसा महसूस होता है मुझे बहुत डर लग रहा है कहीं मुझे कुछ होतो नहीं जाएगा श्वेता ऐसा कुछ नहीं होगा यार तुम अपने पुराने घर को छोड़कर नए घर में आई हो इसलिए शायद ऐसा लग रहा है तर असल बात यह है तुम इस प्रोजेक्ट को लेके बहुत टेंशन ले कंट्रोल कर रहा है रूपा मुझे क्या हो गया है मेरी मा तुम्हें कुछ नहीं हुआ है चलो मुवी के लिए देर हो रही है आजा तुम लोग भी चलोगे है यहीं पर टाइम पास करते रहो गे आ रहे हैं यार हम लोग रूपा यह क्या मुझे फोन कर रही है कोई नहीं है हलो रूपा तुम जल्दी से पॉले जाजाओ प्लीज जल्दी आओ हलो रूपा हलो यह क्या हमारे शेटल कोड में भी कोई नहीं दिखाई दे रहा है शेटा क्यों इतनी जल्दी यहां ने कोगा रूपा को कुछ हो गया है चलो क्या हो गया उसे चलो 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 प्रवीन कहां जाना आजाओ आओ ना उपर उपर आओ आओ यह आवाज कैसी मुझे नहीं पता आओ प्रवीड आओ आओ प्रवीड आओ आओ प्रवीड आओ शेटा रूपा कहां है वहाँ है उसे क्या हो गया बोलो मुझे कुछ नहीं पता रूपा मुझे मतना रूपा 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 सुन सौ रूपे की टिकेट खरेट के ठेटर में सोना जरूरी है क्या मन्जुल क्या है तुझे पता है क्या हुआ क्या हो गया स्वैता और रुपट मुझे मोहिनी की तरह लग रही थियार वह म oppress में यमराज जगा हुआ आप चाल पिक्चर खतम हो गई है मोहिनी लग रही है इसे श्वेता उस पाखल प्रवीन को रूपा मोहिनी की तरह लग रही थी तो क्या करें वो बात नहीं है तुम भी उसे मोहिनी की तरह ही लग रही थी यार क्या हुआ श्वेता तुम क्यों शांत हो गई ये शम्शान मौन रूद्र भयानत जगा देखकर दर लग रहा है क्या यहां की आवाज बहुत अच्छी लगती है यहां की बुरी शक्तियां मन को बाहर रही है इस सुनसान जगा पर अगर चिलाने की आवाज सुनाई दे तो य कि दुनिया में किसी को भी डरा सकती है क्या हुआ तुम कुछ सोच रही हो क्या पता नहीं कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है वो श्वेता को क्या हुआ पर हर रोज उसके अंदर बदलाव आ रहा है वो रूम में बैठकर बॉक्स को घुरती रहती है आजकल कुछ अजीब सी लगने लगी है अगर मैं सच कहूं तो मुझे बहुत डर लग रहा है तुम फालतु में क्यों चिंता कर रही हो इतना टेंशन लोगी तो कैसे काम चलेगा अरे यह सब होता रहता है इसमें इतनी फिक्र करने वाली कोई बात नहीं है आप समझ नहीं र लगँछ जटिया को आप सबस्क्राइब करेंड़ मार नहीं है अवाली कर रहता है अबत्रा में अबत्राइब कर नहीं है प्मोनननते हो पिरिसटे में उपटाए NOM हर उन हर डाल हर तान राल आत के ह screenshot विल्हें एफ एफ ए एफ पह एफ पह एफ पह एफ घए एफ हुई एफ एफ श्वेता... अज्वेता... मेरे बासा... मेरे बासा... ज्वेता... मैं तुम हारी दोस्तु मुष्वेता... मैं धस्तुम हारी अज्वेता... अज्वेता... सुनि एप सुनि उठी ना क्या हुआ क्यों उठा रही हो कोई आवाज आ रही है हूँ यह क्या है समझ भी नहीं आ रहा यह आवाज हाल से आ रही है ठीक मैं देखता हूँ शुनि यह यह सुनि यह क्या हम यह यहार है सुनी यह क्या हो रहा है यह क्या है मुझे नहीं पता तुम चले यह से चलो आजा यहां क्या हो रहे है जी खरो दो लग रहा है जी चल चल कर देखते हैं सुनिये, यह क्या हो रहा है जी आजा, बिक्ते, अरे, यह, यह क्या हो रहा है यह क्या हो रहा है सुनिये, वहाँ देखी सुनिये, मुझे बॉर्टर लग रहा है तुम दगमात श्वेता तुम्हें क्या हो है, एसी हरकते क्यों कर रही हो, क्या बात है यह मेरे फ्रेंड ने मुझे दिया है, इसलिए मैं इसे अपने साथ ही रखती हूँ फ्रेंड, कैसी बात कर रही हो, वह कहा है वह ना, इसके अंदर छुपा है, किसी की नजर उस पर नहीं पड़ती कोई बात नहीं हम नहीं छीनेंगे प्रॉमेस प्रॉमेस आओ आराम से आजाओ ठीक श्वेता, श्वेता, तुझे क्या हो गया है तु क्यों इस बॉक्से खेलती रहती है, क्या होगे तुझे श्वेता, श्वेता ठीक हो जा उसे नीदा रही है, अब हम जा रही है सुनिये, इसे क्या होगे जी, ये बच्चों की तरह क्यों कर रही है इसकी हालत मुझसे नहीं देखी जाती मुझे बहुत ड़ा लग रहा है जी सुनिए मैं उसके बारे में ही सोच रही हूँ उसे जरूर कुछ हो गया है हमेशा बॉक्स को लेकर कुछ ना कुछ बाते करती रहती है तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो कल रात को रूम में जब अकेली थी उसकी हरकते देखकर मुझे भी शक हुआ था कुछ ना कुछ गरबड है सुनी, मुझे लगता है कि श्वेता को हमें किसी अच्छी डॉक्टर को दिखाना चाहिए उसका कोई फाइदा नहीं आत्मा घुष चुकी है उसके शरीर में फेता आत्मा ए, कौन हो तुम? यहां क्या कर रहे हो? पूर्ण चांद के धीन आत्माओं के चक्कर में श्वेता आधी रात को शम्षान के रास्ते से गुजरी थी इसी लिए उस खतरनाक दोष्ट शक्ती ने उसे पकड़ लिया और वो दोष्ट शक्ती तुम्हारे इस घर में उस कन्या के भीतर प्रवेश करके आई है नहीं यह सक्त्य नहीं है वो खतरनाक दोष्ट शक्ती है यदि उसे वश्च में नहीं किया गया तो वो दोष्ट शक्ती इस घर को बरबाद कर देगी किसी भी तरह से उसे इस घर से निकालना होगा बहुत बखवास कर चुके, निकलो तुम यहाँ से वो सर्वनाश कर देगी तुम्हारे पूरे परिवार को वो मिट्टी में मिला देगी निकलो यहाँ से आज तुम मेरी बात का विश्वास नहीं कर रहे जब तुम्हारा विनाश होने लगेगा तब तुम मेरे पास आओगे तुम मेरे पास आओगे अरे यह क्या है? इसे क्यों साथ लेके सो रही है? कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है स्वाती ने इसी बॉक्स के बारें बता है था देखता हूं इसमें क्या है ओ माई गॉड़ यह तो बहुत विचित्र है यह तो बाल है इसे क्यों रखा हुआ है? ओ मेरा तो दिमाग ही घुमने लगा है इसे क्यों बाल हुआ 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 है डाक्टर क्या हुआ है इसे चिंता करने की कोई बात नहीं है थोड़ा बुखार है मैंने इंजेक्शन दे देता हूं यह कल तक ठीक हो जाएंगी वाव नाइस बॉक्स सुनो यह बॉक्स बहुत खास है इसका डिजाइन भी बहुत सुन्दर है मेरा अनुभाव कहता है कि यह बॉक्स तकरीबन सौ साल पुराना है क्योंकि जिस तरह का डिजाइन इसमें बना है वैसे अब नहीं बनते हैं क्योंकि आजकल ऐसे डिजाइन बनाने वाले शायद रहे ही नहीं और सबसे खास बात यह है कि कई साल पहले अगोरियों ने इस बॉक्स को डिजाइन किया था क्योंकि उस वक्त इस तरह के डिजाइन सिर्फ अगोरी ही बनाते और इस्तिमाल किया करते थे यहां त्यान से देखो कुछ लिखा है आओ देखते हैं इसमें साफ साफ लिखा है कि यह आत्मा की पेटी है इसका मतलब कि इस बॉक्स में किसी आत्मा को बंद करके रखा गया था आत्मा अगोरी इस सब क्या है प्रोफेसर साब कुछ साल पहले है पुरा तत्व विभाग के लोगों ने पुरानी चीजों के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए खोज की फिर उन्हें विशेश मिट्टी से एक पीरामीड मिला खास बात यह है कि उस पीरामीड में जो है और इस बॉक्स में जो है इन दोनों का आपस में गहरा संबंद है उस पीरामीड के बारे में रिसर्च करने से इस बॉक्स के बारे में बहुत से रहस्यों का पता चला बॉक्स और पिरामीड की रिसर्च के बाद जब ग्रंथों का अध्यन किया गया तो वहां पर भी इसके बारे में इस बॉक्स का उस आत्मा से क्या संबंध है प्रोफेसर उस जमाने में तंत्र मंत्र वशीकरण सम्मोहिनी ऐसी ही कुछ विद्याओं का लोगों पर इस्तेमाल करके उन्हें सम्मोहित किया करते थे हमारे प्राचीन काल में शास्त्रों से, वेदों से, तंत्र मंत्र से बहुत विशेस काम किये जाते थे इससे कठिन काम भी सरलता से कर लेते थे और वो आत्माएं किसी के शरीर में भी प्रवेश कर जाती थी उसका दुरुपयोग करके, अपने स्वार्थ के लिए उसे कष्ट देती है उसका जीना हराम कर देती है आत्मा का वशी करन करके, दुष्ट शक्तियों का इस्तेमाल करके पापी लोग इस दुनिया को अपने वश में कर लेना चाहते है और उसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है आप इन सब पर भरोसा करते हैं क्या प्रफेसर्ट? सबसे बड़ी समस्या यह है कि दुनिया में कुछ बातों पर यकीन करना पड़ता है अगोरी लोग दुष्ट आत्माओं को इस बॉक्स में बंद कर देते थे मैंने आपसे क्या कहा था? इस बॉक्स में लिखा है कि यह आत्माओं का बॉक्स है इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि इस बॉक्स में आत्मा या कोई दुष्ट शक्ती बंद रही होगी इसमें कोई शक्त नहीं है So, this is a very, very dangerous बॉक्स यहाँ देखो, क्या लिखा है? यहाँ पर यह है और इसके बंद यहाँ इसे चुनना बहुत है ख़दरनाक साबित होगा So, never try to open this box आत्मा को इस बॉक्स में बंद कर दिया गया है और अगर इस बॉक्स को कोई खोले तो वो आत्मा उसके अंदर खुश जाती है उसे परिशान करती है फिर उस व्यक्ति के मृत्य निश्चित हो जाती है कोई उसे टाल नहीं सकता भूत की शक्ती मनुश्य के अंदर प्रवेश करके शैतान बन जाती है और उस पे अपना अधिकार जमा लेती है भूक रही है क्या काम और खाना है तुम्हारी तकलीफ मैं समझती हूं बस दो दिनों में तुम्हारी सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी और भी खालो अपड़ हो जाएंगी अपड़ हो जाएंगी प्षण दिनों में लेती है अपड़ हो जाएंगी और बसुम्हारी तकलीफें प्रवें दूर्क जाएंगी और बोग लग रही है और खाओगी और खाओ ये सब तुम्हारे लिए है खाओ और खाओ कालो खाओ खाओ ख्राओ Amendment हुईस्नो ख्राओ श्राओ भुईस्न ja स्वादी श्वेटा, श्वेटा श्वेटा क्यों श्वेटा, तुम क्यों इस तरा के आरकते करते हो? श्वेटा, तुमीदर आओ श्वेटा, क्या कर रही हो तुम? मैं श्वेटा लही हो, मैं श्वेटा लही हो श्वेटा, यह मजाग बन करो, बाहर आओ श्वेटा, तुम यह क्या कर रही हो, बस करो यह नाटक श्वेटा, श्वेटा श्वेटा, श्वेटा श्वेता क्या हो गया तुम्हें दीदी यह मुझे क्या हो गया दीदी मैं कौन हूँ मुझे बहु डर लग रहा है दीदी नहीं श्वेता रो मत हम सब साथ है घब रहाओ मत श्वेता सब ठीक हो जाएगा स्वाथी प्रत्री सुनिए लुद्द सुनिए हमारी श्वेता को क्या हो गया हमारी श्वेता यह उसका चेहरा सब बदल गया है कि हमारी श्वेता कोई दूसरी कोई श्वेथा को कुछ ही होगा तो भी मत रखो श्वेथा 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 स्वाथी स्वाथी कि यह आत्मा की कब्से में इसके अंदर आत्मा प्रवेश करें कोई बहुत बुरी आत्मा इसके अंदर घुस गई है सबसे पहले इसके शरीर से उसे निकालना होगा पर ये काम कोई साधारान आदमी से नहीं हो सकता है ये सब काम तांत्रिकों का है कई सालों की कठिन तपस्या ध्यान पूजा से भगवान की कृपा से सिध्धी प्राप्त क करने वाले ही इस तरह की आत्माओं पर काबू पा सकते हैं लेकिन वह कहां मिलेंगे प्रोफेसर शिवपूरा यहां से 800 किलोमीटर दूर एक छोटा सा काउं है वहां के मट के स्वामी बहुत ज्ञानी है उन्हीं के पास इस आत्मा को निकालने का सामर्थ है ओम नमस्षिवाया ओमनमस्षिवाया ओमनमस्षिवाया गुरुचीप गुरुची गुरुची जाजने नत्यागे नईके अम्रुतत्वा माय रुदू परेना ना कन्निह तंगुहायां विफ्राजदे तद्यतयो विशम्ती वेदाल्त विज्ञान सुनिष्चिता अर्था सन्यास योगाज्यत यशुद्ध सत्वा ते ब्रम्हलों के जुपरांत का गुरुजी इस बॉक्स को देखना चाहते हैं गुरुजी पूछ रहे हैं ये बॉक्स तुम्हें कहां मिला एक पुराने बंगले में इस बॉक्स को आपने खोला तो नहीं था मैंने नहीं खोला हाँ पर मेरी मेरी साली ने खोला था खोल अलर्ट खोल अलर्ट वो भी छोटी है गुरुजी उसे पता नहीं था इसलिए गलती से खोल दिया आप लोग कुछ भी कीजिए पर उसे बचा लीजिए गुरुजी यह अत्माएं किसी इंतजार में रहती हैं कि कैसे भी उन्हें कोई पवित्र शरीर मिल जाए और वो उसमें प्रवेश कर जाए उसके बाद वो आसानी से शरीर नहीं छोड़ती है एक बार अगर उसे कोई शरीर मिल गया तो फिर उसे छोड़के नहीं चाती उसे जिस शरीर में प्रवेश करना होता है वो उसे आवाज देती है बहुत ही प्यार से उसे पुकारती है उसके बाद सबसे दूर करने की कोशिश करती है उसके बाद नाटक शुरू करेगी उसके शरीर में प्रवेश करके उसे बदल देती है वो जिस शरीर में प्रवेश कर जाती है उसमें बदलाव दिखाई देने लगता है उसके बाद उसके शरीर से उसकी आत्मा तक अपवित्र हो जाती है उसे शरीर से बाहर निकालने का केवल एक ही साधन है केवल एक ही रास्ता है और वो है शरीर मेरी साली की जान खत्रे में है उसे बचाने के लिए क्या करना होगा? उसे बचाने का केवल एक ही मार्ग है उस आत्मा को उस बॉक्स में वापस डालना होगा इसके अलावा कोई मार्ग नहीं मैं नहीं जानता कि वो कैसे ठीक होगी, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, किर्पा करके आप ही हमारी मदद कीजिए गुरुजी इस काम में बहुत खत्रा है, जो भी इस बॉक्स में हाट डालेगा, उसके शरीर में उस आत्मा के खुसने का डर होगा किर्पा मेरी कुस्तों अदद कीजिए, मेरी साली बहुत कमजोर हो गई है, उससे देख के ऐसा लगता है कि जैसे वो बहुत बीमार हो, उसके शरीर पे आत्मा ने कबजा कर लिया है, कुछ भी करके, मेरी साली को बचा लिजी गुरुजी ये काम, हमसे तो नहीं हो सकता, अब तो भगवान की जो इच्छा हो वही होगा भगवान की इच्छा? आप ये कैसी बात कर रहे हैं? अगर ये आपके माँ और बहन के साथ होता, तो भी क्या भगवान की इच्छा बोलके छोड़ देते हैं? साधू संतों को, हमारे जैसे साधारान लोग भगवान समझते हैं, लेकिन आस समझ में आ गया, कोई कितनी भी तकलीफ में आपसे मदद मांगें, आप मदद नहीं करते हैं, कोई बात नहीं, मैं उसकी जान खुद बचाओंगा आपकी हसी का क्या कारण है? शरीर में कालिमा का भभूत और गले में रुदराक्ष पहन लेने से कोई साधू नहीं हो जाता है सुबह शाम, जप तप, तंत्र मंत्र करने से और भगवान का नाम लेने से कोई भी सच्चा साधू नहीं कहलाता तो फिर सच्चा साधू कौन है? केवल अपने बारे में ना सोच कर, जन कल्यान के लिए इंसान की मदद करता है, वही सच्चा साधू है कोई कश्ट में है, परिशानी में है, तो उसके आंसू पोचके, उसकी मदद जो करता है, वही सच्चा साधू है बहुत सारे साधू ने गेरवा वस्तर पहन कर इस काम को पैसा कमाने का साधन बना लिया है। इस संसार में जो सारी कूरितियों से परे है वही सच्चा साधू है। उस लड़की को उस आत्मा से मुक्त करा दीजिये। आत्मा से उस बेचारी लड़की को बचा लीजिए। युगों युगों से इस पवित्र भूमी में ये हिंदु धर्म के आदर्श और महत तो क्या हैं ये हमें पूरी दुनिया को बताना चाहिए। और उसके बाद ही हम इन सादूओं के वस्तरों को धारन करने योगी बन पाएंगे। उस लड़की को बचाना है या नहीं ये हम आप पर छोड़ते हैं। किन्तु लोगों की मदद करना मेरी जिम्मेदारी है और मैं अपनी जिम्मेदारी निभाने जा रहा हूँ। उस काम को करने के बाद मैं जिवित रहूँगा या नहीं ये नहीं जानता। और अगर मेरी जान चली भी जाएगी तो मुझे कोई दुख नहीं होगा। आप लोग भी अपने धर्म का पालन करेंगे। मैं ऐसी आशा करता हूँ। मैं आपके साथ आ सकता हूँ। क्या सोच रहें आप। सोचने से कुछ नहीं होगा। गुरू जी आपने ये बॉक्स खोल दिया। चिंता करने के कोई आवशक्ता नहीं। क्योंकि जब पहली बार ये बॉक्स खोला था उसी समय वो आत्मा बाहर आ गई थी। इस समय तो ये बॉक्स एकदम खाली है। इस वक्त वो आत्मा उस लड़की के शरीर में है। ये तो तुम जानते ही हो। गाड़ी रोको। दुनियादारी की मोह माया में क्यों फसे हुए हो। गुरुजी। लालच बहुत बुरी बला है। दन धकने के लिए कपना और पेट भरने के लिए भोजन मिल जाए। यही काफी है। धन दौलत की लालच के कारण ही। दुनिया में सारी गड़बर हो रही है। इस पागल को मैं अच्छी से जानता हूँ। यह सब विनाश की ओर के जाएगा। एक तेरा से देखा जाए तो इस दुनिया में सब पागल है। उनका हुलिया देखर उने पागल कहकर तुम उनकी बेज़ती मत करो। वो महा ज्यानी है। उन्हें भगवान की शक्ती प्राप्त है। और हमें उनकी आवशक्ता है। बुद्धिमान कौन है पूछो। मैंने तुमसे उसी दिन ये कहा था कि वो एक बुरी आत्मा है। तुम मेरे पास जरूर आओगे। तुम मेरे पास जरूर आओगे। तुम आही गए। अज़ता है कि अपड़ी है मैं आप पुड़ी है हमारे पास वक्त बहुत कम है हमें इस बुरी आत्मा को बक्सा में बंद करना होगा वो आत्मा हमारी दुनिया में आकर रहने का प्रयात्न कर रही है हम उसे अपनी दुनिया में नहीं आने देंगे हवा, पानी, आग, आकाश, भूमी इन पंच तत्वों से मानो शरीर का निर्मान होता है इन ही विशेष्टाओं के कारण साथ त्वीप, साथ पानी और साथ जन्मों के विशेष्टा के कारण वो बुरी आत्मा इस शरीर में प्रवेश करना चाहती है और वो प्रवेश कर चुकी है इस जन्म में वो अगर शैतान है और पिछले जन्म में वो लड़की रही होगी तो ये आत्मा साथ जन्म तक उस शरीर में रहने के लिए कोई न कोई पवित्र शरे ढूनती रहेगी उसी तरह ये आत्मा भी इस लड़की के शरीर को ढून कर इसके शरीर में प्रवेश कर गई है इस कन्या के शरीर को यहां लाओ उस दुष्टा आत्मा को यहां लिटा दो इसके शरीर से वस्त्र हटा दो इसके माथे पर ओम लिखना पड़ेगा इसके माथे शरीर को यहां लिखना प्रवेश कर दो कि शरीर को यहां लिखना ते सब्सक्राइब दो इसके शरीर को यहां लिखना दो बिक्ते योगोगीं देपा! यह लड़ी से नुष्ठान के जगे से बाहर नहीं जानी चाहिए अगर यह बाहर चली गई तो खत्रा है इस शयतान आत्मा को वापस उसी जगा पर लेटाओ है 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 अजल आधक दुर्गास उक्तम जातवेदसे शुनवावाशो ममरातियसो निजाथीवेदः चनफ पर्षदति दुर्गानि विश्वानावे वसिंधुन्दुरिता त्यक्नि तावत्मि पर्णान्त पसाज्वलंदे श्वयुद्धनी कर्म भले शुष्टा दुर्गान्दे वीगुंशर नमहं प्रपद्ये दुतरसितरसे नमहा अगनेत्वंभाणया चनफ त्वंभानध्यो अस्मान्छ्वस्ति विरति दुर्गानि विश्वा पूष्यप्रत्ष्वि बहुरान अुर्थिभवादोंका यतनया यशिन्दुर्ण। अभानि विखर्ण। था रख होकी है उब मिया ऑग ही जट हो द kilow कर दो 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 कर हो दो दो कर दो हुआ पो हो ख दो दो आ हो दो कौन है तू क्या नाम है तेरा पर्वती क्या तो आजेट्कत करनम वे कि अपर नहीं करेहि uniform अभागों आण है नुए-सजिए अःम हर वे झार ऑनाओ कि सुम्य दाल हे प्रती है कि व्यों यॉफ पार्वती बहार आओ जो बहार निकलो पार्वती आजा आजा पार्वती पार्वती मेरी बात बानो पार आओ पार्वती पाहर आओ पार्वती पाहर आओ पार्वती पार्वती पाहर आओ पार्वती पेरे रहने के जगए है आजा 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 गॉन weakness ॏ वी अस्थान पर हर आजां चालभुय ना तुर घ्रिया। और छिया खाय में तुर बारवति स्थान पर आजां़ कॉरती पर आजां जल्डी जा तुरु आजां़ जां़ कई धने पर वह सान आजयां खुझ माईब तो हुआ छुझ माईब खुझ माईब एंसमा खुझ माईब झाल उस दुष्ड शक्ति से उस लड़की को बचा लिया गया अपनी तंत्र शक्तियों से उस बुरी शक्ति को उस बॉक्स 38 में बंद कर दिया गया यदि वो दुष्ड आदमा इस दुनिया संत सदियों से तपस्या कर रहे हैं संसार को बुरी शक्तियों से दूर रखने का सिर्फ यही एक उपाय है क्यों आई हो तुम यहां क्यों आई हो वो हो अपना छोड़ के वो जहां मेरी देह में अपनी प्यासी रूह का तुने घर बना लिया क्यों यहां क्यों मेरा तन ही मिला तन मेरा ना है विला तेरा ठीकाना शमसान में है जा मुझे को क्यों तन करती क्यों मुझे में तू रहती अपनी दुनिया में तुझा लोट जा क्यों आई हो तुम यहां क्यों आई हो ओ हो अपना छोड़ के वो जहां मेरी देह में अपनी प्यासी रूह का तू ने घर बना लिया क्यों यहां क्यों आई हो जाए दो शांती दो खुद को तुम शांती दो विस्तरह अब यहां तड़ पोना दो शांती दो खुद को तुम शांती दो विस्तरह अब यहां तड़ पोना